Indian coast guard ministry of defence के द्वारा ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें कि आपको Navik GD, Navik DB और यांत्रिक तीन पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। इस वैकेंसी को टेंथ, ट्वेल्थ और डिप्लोमा तीनों भर सकते हैं, इससे ऊपर वाले भी भर सकते हैं। इसका जो ऑनलाइन डेट स्टार्ट हो रहा है चार एक दो हज़ार बाईस से। तो इस वीडियो में आप बने रहें। इस नोटिफिकेशन का मैं पूरा डिटेल बताने वाला हूँ, क्या क्वालिफिकेशन, फुल डिटेल के लिए इस नोटिफिकेशन, इस वीडियो को देखते रहें। तो यहाँ पर आप देखें कि इसका जो ऑनलाइन डेट है 4 जनवरी 2022 से है और इसका जो लास्ट डेट है 14 जनवरी 2022 तक सत्रह बज सत्रह बजे तक, यानी कि शाम को पाँच बजे तक इसका लास्ट ऑनलाइन डेट है। तो यहाँ पर देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो ना, Navik GD यानी कि जनरल ड्यूटी के लिए आपका जो क्वालिफिकेशन रखा गया है ten plus two passed with math physics, मतलब कि टेन प्लस टू जो आपको पास होना चाहिए मैथ और फिजिक्स से, किसी भी रिकॉग्नाइज्ड इंडिया के किसी भी बोर्ड से होना चाहिए। अब Navik DB की बात करें यानी डोमेस्टिक ब्रांच की, तो टेंथ पास होने चाहिए किसी भी बोर्ड से, इंडिया के रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से, किसी बोर्ड से आपको पास होने चाहिए। अब हम यांत्रिक की बात करें तो यांत्रिक के लिए आपको टेंथ पास होना चाहिए प्लस थ्री और फोर ईयर का जो इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक और टेलीकम्युनिकेशन का डिप्लोमा होना चाहिए, या फिर आपको टेंथ ट्वेल्थ तो दोनों पास होने चाहिए और दो से दो या तीन साल का इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक इसमें आपको डिप्लोमा होना चाहिए। अब हम एज की बात करें तो एज जो मिनिमम एज हमारा है 18 साल और मैक्सिमम एज जो है हमारा 22 साल रखा गया है। Navik GD के लिए जो एज होना चाहिए 1 अगस्त 2000 से लेकर 31 जुलाई 2004 के बीच आपका एज रहना चाहिए। Navik DB के लिए 1 अक्टूबर 2000 से लेकर 30 सितंबर 2004 तक आपका एज रहना चाहिए, इसी के बीच में रहना चाहिए। और यहाँ पर upper age relaxation five year SC और एसटी के लिए रिलैक्सेशन पाँच साल का है, three year for OBC non creamy layer, मतलब कि तीन साल ओबीसी के लिए होना चाहिए जो नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं। अब वैकेंसी की बात करें, पोस्ट की बात करें तो Navik यानी Navik GD के लिए आपको टोटल पोस्ट जो है 260 है। Navik DB ब्रांच के लिए आपको टोटल पोस्ट 35 है। यांत्रिक मैकेनिकल के लिए आपको टोटल पोस्ट 13 है। यांत्रिक इलेक्ट्रिकल के लिए आपको टोटल पोस्ट 9 है और यांत्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए आपको टोटल पोस्ट 5 दिया।